उपचुनाव से ठीक पहले क्या Muzaffarnagar में कोई बड़ी साजिश रची गई थी या फिर एक बार फिर से Muzaffarnagar को दंगों के आग में झोंकने की कोशिश थी? जी हाँ, Muzaffarnagar की बुढ़ाना पुलिस ने 19 पत्थरबाजों को अरेस्ट कर लिया है। ये सभी वही लोग थे जिन्होंने Muzaffarnagar के बुढ़ाना में अखिल त्यागी के घर पर पथराव किया था। साथ ही साथ बुढ़ाना का माहौल ख़राब करने की कोशिश जो है वो उनकी तरफ से की गई थी। 19 आरोपियों को Muzaffarnagar पुलिस ने गिरफ्तार किया है और एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है Muzaffarnagar के अंदर रखी गई, जहां पर सभी को मीडिया के सामने पेश किया गया है। जो लोग गिरफ्तार हुए हैं उनके नाम बता देता हूं मैं आपको। इसमें हसनैन है, राहिल है, आज़म है, समी कुरैशी है, कैफ है, उजैफ है, जुनैद है, काशिफ है, मासूम है, असद है, फैज़ है, इखलाक, समीर, इसरार, राशिद, आस मोहम्मद, नावेद, शमशाद और सैफुर रहमान। ये 19 वो लोग हैं जो कहीं ना कहीं पत्थरबाजी में शामिल थे, बलवा कराने में शामिल थे। लेकिन इनमें तीन नाम ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं बेहद ही, अ, कह सकते हैं कि जिनको मुख्य साजिशकर्ता जो है पुलिस की तरफ से बताया गया है प्रेस कॉन्फ्रेंस के अलावा के दौरान। साथ ही साथ जो प्रेस रिलीज जो जारी हुई थी उसमें भी इनको मुख्य साजिशकर्ता बताया गया। और ये लोग हैं हसनैन है, राहिल है और आज़म। और कहीं ना कहीं ये तीनों ही AIMIM के नेता हैं। जी हाँ, असदुद्दीन ओवैसी की जो AIMIM है उसके ये तीनों नेता हैं बुढ़ाना के, और इन्हीं पर ही पूरा आरोप जो है वो लगाया गया है। इसके अलावा इनको साजिशकर्ता जो है पुलिस की तरफ से बताया गया है। इन पर आरोप है कि जिस समय वहाँ पर हंगामा हो रहा था तो इन्हीं लोगों ने व्हाट्सएप के कई ग-, ग्रुपों पर ऑडियो और अन्य वीडियो के द्वारा लोगों को भड़काने की कोशिश की है। भीड़ इकट्ठा इनके द्वारा जो है करवाई गई है। साथ ही साथ कई वीडियो जो है वो शेयर किए, जिसके बाद से वहाँ पर बवाल बढ़ा और हंगामा हुआ। अखिल त्यागी के घर पर जो पत्थरबाजी हुई थी वहाँ उनमें भी कहीं ना कहीं इन्हीं लोगों का जो है वो हाथ बताया जा रहा है। आपको बताते चलें कि कुछ दिन पूर्व ही जो अखिल त्यागी नाम के एक शख्स ने एक विवादित पोस्ट शेयर की थी सोशल मीडिया पर, जिसके बाद वहाँ पर हंगामा हो गया था और उसके बाद पुलिस ने आरोपी जो अखिल त्यागी है उसको गिरफ्तार कर लिया था। लेकिन उसकी गिरफ्तारी के बाद भी कुछ लोगों ने जो पूरा माहौल है उसको ख़राब किया है और एक बड़ी साजिश जो है वहाँ पर रची गई। काफ़ी देर तक वहाँ पर अखिल त्यागी घर पर ही पत्थर फेंके गए, पथराव वहाँ पर हुआ है और कई दुकानों को नुकसान पहुँचाने की कोशिश जो है वो वहाँ पर की गई थी। इसके बाद जो पूर्व केंद्रीय मंत्री और जो Muzaffarnagar के पूर्व सांसद हैं, अ, संजीव बालियान, डॉक्टर संजीव बालियान, वो बुढ़ाना गए थे और कहीं ना कहीं पुलिस की कार्य प्रणाली पर कई तरह के सवाल वो खड़े कर रहे थे। लेकिन अब पुलिस ने भी पूरा एक्शन यहाँ पर लिया है और अब तक 19 लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस के पास इन सब के वीडियो एविडेंस है, फुटेज है, जिनके आधार पर इनकी गिरफ्तारी हुई है। लेकिन जो तीन लोगों के नाम जो इनमें निकल कर सामने आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं AIMIM के जो नेता हैं उन पर आरोप लगे हैं। उन्हीं पर आरोप है कि यही जो है मुख्य साजिशकर्ता है और इन्होंने ही बुढ़ाना को आग में झोंकने की कोशिश की है। तो देखा जाए तो अब पुलिस भी लगातार कड़ी कार्रवाई आरोपों के खिलाफ कर रही है। इस मामले में अब तक तो 19 लोग गिरफ्तार किया जा चुका है, लेकिन संभावना ये भी जताई जा रही है कि जो अन्य नामजद लोग हैं या फिर जो फरार हैं अज्ञात में, उनको भी पुलिस जल्द से जल्द गिरफ्तार कर लेगी। TV9UP के लिए विकास कपिल।